हेलो बच्चों, मैं हूं Dr. Zaki Jamal और ncert line by line series में आपका स्वागत है। Human Reproduction चैप्टर हम ncert से लाइन बाय लाइन पढ़ रहे हैं और इससे पहले इससे पिछली वीडियोस के अंदर हम male reproductive system पढ़ चुके हैं, female reproductive system पढ़ चुके हैं, स्पर्मेटोजेनेसिस पढ़ चुके हैं और स्ट्रक्चर ऑफ स्पर्म। आज की इस वीडियो के अंदर हम पढ़ेंगे oogenesis, cut section of the ovary और स्पर्मेटोजेनेसिस और Oogenesis के बीच में डिफरेंस। तो शुरू करते हैं। ncert में शुरू में लिखा हुआ है कि the process of formation of mature female gamete is called oogenesis. तो ये लाइन आप याद रखेंगे, the process of formation of mature female gamete, mature female gamete का बनना Oogenesis कहलाता है, यानी यहाँ पर बात हो रही है ओवम की, which is markedly different from spermatogenesis. और Oogenesis स्पर्मेटोजेनेसिस से काफ़ी अलग है। डिफरेंस के बारे में हम लास्ट में बात करेंगे। Oogenesis is initiated during the embryonic developmental stage when a couple of million gamete mother cell oogonia are formed within each fetal ovary. No more oogonia are formed and added after birth. तो यहाँ पर दो तीन पॉइंट्स ncert ने कवर किए हैं और जिसमें से कुछ लाइन पर तो NEET में सवाल भी आ चुका है, कुछ लाइन से उम्मीद है कि आपको आने वाले सालों में क्वेश्चन मिलेंगे। जैसे कि ये क्वेश्चन NEET में आ चुका है, oogenesis is initiated during the embryonic developmental stage. तो ये क्वेश्चन वो पूछ चुका है कि Oogenesis कब शुरू होती है। तो ड्यूरिंग एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंटल स्टेज, मतलब जब कि बच्ची खुद अपनी मदर के यूट्रस में है तो उसकी ओवरीज में, बच्ची अभी अपनी अम्मी के यूट्रस में, तो उसकी ओवरीज में Oogenesis स्टार्ट हो जाती है। आगे की क्लासेस के अंदर आप सुनेंगे कि oogenesis begins in the ovary at six to eight weeks of gestation, मतलब जब बच्ची अभी यूट्रस में छः से आठ हफ्ते की है तो उसकी ओवरीज में Oogenesis स्टार्ट हो जाती है। उस बीच होता क्या है कि जो ओवरी के चारों तरफ जर्मिनल एपिथेलियम है उसके कुछ सेल्स टूट के अलग हो जाते हैं और वो कन्वर्ट हो जाते हैं ऊगोनिया या एग मदर सेल में। समझ में आ रही बात? जर्मिनल एपिथेलियम में कुछ सेल टूट के अलग हुए, वो कहलाते हैं ऊगोनिया या एग मदर सेल। जबकि इससे मिलता जुलता एक नाम आपने स्पर्मेटोगोनिया सुना था और आपने ये बात सुनी थी जब एक बच्चा प्यूबर्टी में एंटर करता है, यानी उसकी उम्र तकरीबन तेरह चौदह साल की हो जाती है, तब मेल जर्म सेल कन्वर्ट होते हैं स्पर्मेटोगोनिया में। तो बहुत बड़ा फर्क है कि Oogenesis स्टार्ट हो जाती है इंट्रायूट्राइन लाइफ में और स्पर्मेटोजेनेसिस स्टार्ट होती है at the age of puberty. ठीक है, फिर आगे लिखा हुआ when a couple of million gamete mother cell oogonia are formed within each fetal ovary, और ये बताया कि उसकी स्टार्टिंग इस तरीके से होती है कि ऊगोनिया का फॉर्मेशन शुरू हो जाता है फीटल ओवरी में। No more oogonia are formed and added after birth. ये भी एक बड़ी खूबसूरत लाइन है जिससे आने वाले सालों में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि no more oogonia are formed and added after birth. Statement ही पूछ लेगा आपसे, इस लाइन सही है या गलत है। तो बच्ची के पैदा होने के बाद, दुनिया में आने के बाद ओवरी में और कोई नया ऊगोनिया नहीं बनता।
इस बीच होता क्या है कि जर्मिनल एपिथेलियम से जो ऊगोनिया या एग मदर सेल बने थे, बच्ची के पैदा होने से पहले ही वो तमाम ऊगोनिया या एग मदर सेल कन्वर्ट हो जाते हैं प्राइमरी ऊसाइट में। तो जब बच्ची दुनिया में आती है तो उसकी ओवरीज में प्राइमरी ऊसाइट होते हैं। प्राइमरी ऊसाइट बनने के फ़ौरन बाद उसके चारों तरफ एक सिंगल लेयर आ जाती है ग्रैनुलोसा सेल्स की, जो कि इस डेवलपिंग ऊसाइट को लगातार नरिशमेंट प्रोवाइड करेगी। इसी तरीके की नरिशमेंट की बात आपने टेस्टिस में भी सुनी थी कि सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में दो तरीके के सेल्स होते हैं, male germ cells and Sertoli cell. वहां पर सर्टोली सेल्स का भी यही काम था कि वो डेवलपिंग स्पर्म को नरिशमेंट प्रोवाइड करते हैं। बिल्कुल ऐसे ही जैसे कि घर में छोटे छोटे बच्चों का ख्याल अम्मी रखती हैं और वो बच्चे को खाना बना के देती हैं, बिल्कुल ऐसे ही टेस्टिस में अल्लाह ताला ने सर्टोली सेल का इंतजाम किया जो कि डेवलपिंग स्पर्म को नरिशमेंट प्रोवाइड करते हैं, और ओवरीज के अंदर ग्रैनुलोसा सेल्स को रखा है जो कि डेवलपिंग ऊसाइट को नरिशमेंट प्रोवाइड करते हैं। तो ऊगोनिया बच्ची के पैदा होने से पहले ही कन्वर्ट हो जाते हैं प्राइमरी ऊसाइट में, और उनके चारों तरफ एक सिंगल लेयर आ जाती है ग्रैनुलोसा सेल्स की, और इस पूरे स्ट्रक्चर को बोला जाता है प्राइमरी फॉलिकल। प्राइमरी ऊसाइट बनते ही एंटर कर जाता है मियोसिस फर्स्ट के अंदर। ऊगोनिया से बना primary oocyte of course mitosis से, तो ऊगोनिया रहेंगे डिप्लॉयड, क्योंकि माइटोसिस से बन रहे हैं प्राइमरी ऊसाइट तो वो भी रहेंगे डिप्लॉयड, और प्राइमरी ऊसाइट बनते ही वो एंटर कर जाते हैं मियोसिस फर्स्ट के अंदर। लेकिन पैदा होने के बाद जब बच्ची की एज 11-12 साल की होगी, वो प्यूबर्टी में एंटर करेगी, तब जाके ओवुलेशन होगा, और ओवुलेशन के दौरान सेकेंडरी ऊसाइट रिलीज होता है। जिस तरीके से सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट हैप्लॉइड था क्योंकि मियोसिस फर्स्ट से बना था, ऐसे ही सेकेंडरी ऊसाइट भी हैप्लॉइड है क्योंकि वो भी मियोसिस फर्स्ट से बनता है। लेकिन पैदा होने के बाद 11-12 साल लग जाते हैं इस मियोसिस फर्स्ट को कंप्लीट होने में। तो समझने की बात यह है कि 11-12 साल तक मियोसिस फर्स्ट कैसे रुकी रहती है। तो असल में मियोसिस फर्स्ट प्राइमरी ऊसाइट में स्टार्ट तो हो जाती है, लेकिन फौरन ही वो मियोसिस फर्स्ट की प्रोफेज फर्स्ट स्टेज में अटक जाती है। प्रोफेज फर्स्ट के अंदर भी फर्दर कई सारी स्टेज, लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पैकाइटीन, डिप्लोटीन, डाइकिनेसिस, वहां पर हमें याद नहीं करना, इतना NEET यूजी में नहीं पूछा जाता कि मियोसिस फर्स्ट की कौन सी स्टेज में फर्दर वो रुका हुआ है। आपको याद करना है कि प्राइमरी ऊसाइट बनते ही एंटर कर जाता है मियोसिस फर्स्ट में, और मियोसिस फर्स्ट के प्रोफेज फर्स्ट में मियोसिस रुक जाती है, अरेस्ट हो जाती है, और ओवुलेशन से पहले मियोसिस फर्स्ट पूरी होगी, और इस प्राइमरी ऊसाइट से बनेंगे दो सेल, एक बड़ा सा सेकेंडरी ऊसाइट और एक छोटा सा first polar body. Secondary oocyte release होकर आएगा फैलोपियन ट्यूब में, और जब इस सेकेंडरी ऊसाइट के अंदर स्पर्म की एंट्री होगी तो फिर मियोसिस सेकंड कंप्लीट होगी और फिर बन जाएगा ओवम। इस बीच जब सेकेंडरी ऊसाइट बनता है प्राइमरी ऊसाइट से ओवुलेशन के दौरान, तो सेकेंडरी ऊसाइट बनते ही एंटर कर जाता है मियोसिस सेकंड के अंदर, लेकिन मियोसिस सेकंड भी अटक जाती है मेटाफेज सेकंड में, और वो तब कंप्लीट होती है जब स्पर्म की एंट्री होती है और फिर जाके बनता है ovum. Cut section of the ovary के डायग्राम में आप ये पढ़ेंगे कि पहले बनता है प्राइमरी फॉलिकल, फिर बनता है सेकेंडरी फॉलिकल, फिर टर्शियरी फॉलिकल और फिर ग्राफियन फॉलिकल। इस बीच और भी कई सारे सवाल पूछे जाते हैं, जैसे ऊगोनिया से जब बना primary oocyte, primary oocyte enter किया मियोसिस फर्स्ट के अंदर, लेकिन मियोसिस फर्स्ट रुक जाती है और ओवुलेशन से पहले मियोसिस फर्स्ट कंप्लीट होती है और फिर बन जाता है सेकेंडरी oocyte. इस बीच सेकेंडरी oocyte से पहले तक की कहानी यह है कि जब प्राइमरी oocyte बना था और उसके चारों तरफ सिंगल लेयर ग्रैनुलोसा सेल्स की आ गई थी, इसे बोला गया था प्राइमरी फॉलिकल। फिर क्या होता है, और कुछ लेयर ग्रैनुलोसा सेल्स की आ जाती है, स्ट्रक्चर थोड़ा बड़ा हो जाता है और फिर वो कहलाता है सेकेंडरी फॉलिकल। तो प्राइमरी फॉलिकल के चारों तरफ एक सिंगल लेयर है ग्रैनुलोसा सेल्स की, और अगर कई सारी लेयर ग्रैनुलोसा सेल्स की आ जाती है तो फिर से बोला जाता है सेकेंडरी फॉलिकल। एक और बाहर मेम्ब्रेन आ जाती है, इसे बोला जाता है थीका। ncert में दे रखा है theca is found for the first time in secondary follicle. फिर उसके बाद ग्रैनुलोसा सेल्स और बढ़ जाते हैं, थीका भी दो पार्ट में डिवाइड हो जाती है, outer theca externa, inner theca interna. अब ग्रैनुलोसा सेल्स का काम होता है डेवलपिंग oocyte को नरिशमेंट प्रोवाइड करना। वो इस तरीके से नरिशमेंट प्रोवाइड करते हैं, अपने अंदर से फ्लूइड निकालते हैं। जब ग्रैनुलोसा सेल्स काफ़ी सारे हो जाते हैं तो फिर फ्लूइड का अमाउंट भी ज़्यादा हो जाता है, जिसकी वजह से टर्शरी फॉलिकल के अंदर आपको उस फ्लूइड के इकट्ठा होने की वजह से कैविटी नजर आती है। उस कैविटी को बोला जाता है फॉलिकुलर एंट्रम, और उसके अंदर जो फ्लूइड नजर आता है वो कहलाता है लिकर फॉलिकुलाई, जिसमें हार्मोन एस्ट्रोजन होता है। आप सुनते आ रहे हैं कि एक फीमेल के अंदर सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स एस्ट्रोजन की वजह से डेवलप होती है, और वही एस्ट्रोजन यही है जो कि ग्रैनुलोसा सेल्स निकाल रहे हैं। मैं भी डायग्राम में आपको सारी बात दिखा भी दूंगा। टर्शरी फॉलिकल जब नया नया बनता है तो उसके अंदर प्राइमरी oocyte ही होता है, और फिर प्राइमरी oocyte की मियोसिस फर्स्ट कंप्लीट होती है। मियोसिस फर्स्ट कंप्लीट होती है, वो बन जाता है बड़े से सेकेंडरी oocyte में और छोटी सी फर्स्ट पोलर बॉडी के अंदर। बात समझने की यहाँ पर यह है कि टर्शरी फॉलिकल जब नया नया बनता है तो उसमें प्राइमरी oocyte था, और फिर प्राइमरी oocyte का मियोसिस फर्स्ट कंप्लीट हो जाती है टर्शरी फॉलिकल के अंदर ही, बड़ा सा सेकेंडरी oocyte और छोटा सा फर्स्ट पोलर बॉडी बनता है। ये एक सुनने में अजीब सी बात है क्योंकि नॉर्मली ऐसा होता नहीं है। मियोसिस फर्स्ट के बाद जब एक से दो सेल बनते हैं दोनों का साइज बराबर होता है। यहाँ Oogenesis के दौरान एक सेल बड़ा बना है सेकेंडरी oocyte और एक छोटा सा फर्स्ट पोलर बॉडी, इसलिए बोला जाता है कि Oogenesis के दौरान हमें देखने को मिलेगा अनइक्वल मियोटिक डिवीजन, एक बड़ा सा सेकेंडरी oocyte और एक छोटा सा first polar body. Secondary oocyte का बड़ा साइज इस वजह से कि उसका साइटोप्लाज्म बड़ा है, ऑफकोर्स उसमें ज़्यादा न्यूट्रिएंट होंगे तो डेवलपिंग oocyte को नरिशमेंट चाहिए ही। ncert में बात भी पूछी गई है कि क्या एडवांटेज है इसके पास जो बड़ा सा साइटोप्लाज्म उसके अंदर न्यूट्रिएंट है, तो डेवलपिंग oocyte के खाने पीने का इंतजाम है पूरा। सेकेंडरी oocyte release होगा, फिर पहुंचेगा फैलोपियन ट्यूब में। अभी सेकेंडरी oocyte बनते ही उसके अंदर मियोसिस सेकंड स्टार्ट हो जाती है, लेकिन वो भी रुक जाती है मेटाफेज सेकंड के अंदर। स्पर्म की एंट्री अगर हुई तो फिर मियोसिस सेकंड कंप्लीट हो जाएगी और फिर वो स्ट्रक्चर कन्वर्ट हो जाएगा ओवम में। देखते हैं ncert ने इसको किस तरह से सुनाया। These cells, मतलब ये बात हो रही ऊगोनिया की, start division and enter into prophase first of the meiotic division and get temporarily arrested at that stage called primary oocyte. ये लाइन थोड़ा आप ध्यान से पढ़िएगा, पढ़ते में ऐसा लगता है कि जैसे ऊगोनिया में मियोसिस फर्स्ट हुई है, ऊगोनिया से बने हैं प्राइमरी oocyte, प्राइमरी oocyte में मियोसिस फर्स्ट हुई है जो कि प्रोफेज फर्स्ट के अंदर अटकी। देखिए, these cell start cell division यानी oogonia and enter into prophase first of the meiotic division. These cell start cell division, यहीं पर ऊगोनिया बन चुका है प्राइमरी oocyte में। अब ये प्राइमरी oocyte के लिए लिखा हुआ है कि and primary oocyte enter into prophase first of the meiotic division and get temporary arrested, मतलब Meiosis first at that stage called primary oocyte. तो प्राइमरी oocyte टेम्पररी अरेस्ट हो गया है prophase first of the meiosis first में। Each primary oocyte then gets surrounded by a layer of granulosa cells and is called primary follicle. तो प्राइमरी फॉलिकल में हमको ये देखने को मिलेगा कि प्राइमरी oocyte के चारों तरफ एक सिंगल लेयर है ग्रैनुलोसा सेल्स की। ध्यान दें, a layer of granulosa cells. आगे ncert में एक खूबसूरत सा डायग्राम भी दे रखा है, मैं डायग्राम से बात को और समझाऊंगा। A large number of these follicles degenerate during the phase from the birth to puberty. जब बच्ची दुनिया में आती है उसकी ओवरीज में जो प्राइमरी फॉलिकल्स हैं बर्थ से लेके प्यूबर्टी तक काफ़ी सारे फॉलिकल्स डीजनरेट हो जाते हैं। इस प्रोसेस को फॉलिकुलर एट्रेजिया और जो फॉलिकल डीजनरेट हो जाते हैं उन्हें एट्रेटिक फॉलिकल्स कहते हैं। आपको काउंट याद नहीं करना है, वो पीजी में पूछा जाता है। A large number of these follicles degenerate during the phase from birth to the puberty. Therefore, at puberty only साठ हज़ार से अस्सी हज़ार primary follicles are left in each ovary. ये सवाल भी NEET में पूछा जा सकता है कि प्यूबर्टी के वक्त हर एक ओवरी में कितने प्राइमरी फॉलिकल होते हैं, साठ हज़ार से अस्सी हज़ार। At puberty only sixty thousand to eighty thousand primary follicles are left in each ovary. The primary follicles get surrounded by more layer of granulosa cells and a new theca and are called secondary follicles. तो सेकेंडरी फॉलिकल और प्राइमरी फॉलिकल में क्या फर्क है? Primary follicle is surrounded by a layer of granulosa cells और सेकेंडरी फॉलिकल में काफी सारी लेयर ग्रैनुलोसा सेल्स की बन जाती है और एक थीका भी नजर आते हैं। तो ये सवाल भी NEET यूजी में आपसे पूछा जा सकता है कि theca is found for the first time in secondary follicle. Primary follicle get surrounded by more layer of granulosa cells और इसके अलावा a new theca and called secondary follicles. ठीक है, secondary follicle soon transform into a tertiary follicle. Secondary follicle से बनेगा tertiary follicle which is characterized by a fluid filled cavity called antrum. तो ये सवाल भी आपसे पूछा जा सकता है कि पहली बार फ्लूइड फिल्ड कैविटी एंट्रम किस में नजर आती है, आप बोलेंगे टर्शरी फॉलिकल में। The theca layer is organized into inner theca interna and outer theca externa. ये सवाल भी पूछा जा सकता है कि थीका दो पार्ट में डिवाइड हो चुकी है, outer theca externa, inner theca interna कौन से स्ट्रक्चर में। तो पहली बार थीका एक्सटर्ना थीका इंटरना हमें नजर आती है टर्शरी फॉलिकल में। सेकेंडरी फॉलिकल में केवल एक लेयर थी theca. It is important to draw your attention that it is at this stage that the primary oocyte within the tertiary follicle grows in size and completes its first meiotic division. यानी कि टर्शरी फॉलिकल जब नया नया बना था तो उसमें प्राइमरी oocyte था और फिर प्राइमरी oocyte थोड़ा साइज में बड़ा हुआ, grows in size, complete its first meiotic division, meiosis first उसका कंप्लीट हुआ, वो प्रोफेज फर्स्ट में अटका हुआ था पहले से। It is an unequal division resulting in the formation of large haploid secondary oocyte and a tiny first polar body. इस लाइन से बहुत बार कंपटीशन में सवाल आ चुका है कि the primary oocyte within the tertiary follicle grows inside and completes its first meiotic division. क्या होगा उससे? अनइक्वल डिवीजन हुआ है, अनइक्वल मियोटिक डिवीजन, इसके रिजल्ट में बनेगा large haploid secondary oocyte. Haploid क्यों बोला गया? इसलिए क्योंकि मियोसिस हुआ आपकी बार। And a tiny first polar body. तो ऐसा पहली बार देखने को मिला है कि मियोसिस के दौरान अनइक्वल डिवीजन हुआ है, एक बड़ा सा सेकेंडरी oocyte बना है और छोटा सा फर्स्ट पोलर बॉडी। आगे देखते हैं ncert में क्या बताया गया। एक बड़े खूबसूरत से डायग्राम में ncert ने चीज़ों को दिखाया है, मैं थोड़ी सी बात कर लेता हूँ। आगे क्या लिखा हुआ है, secondary oocyte retains bulk of the nutrient rich cytoplasm of the primary oocyte. ये लाइन भी बच्चे कई बार कंपटीशन में, एग्जाम में, कंपटीशन में देखते हैं कि दिख जाती है, और कोचिंग में भी बच्चे काफ़ी पूछते हैं कि इस लाइन का क्या मतलब है। Secondary oocyte retains bulk of the nutrient rich cytoplasm of the primary oocyte. Primary oocyte के अंदर मियोसिस फर्स्ट हो गया, वो कन्वर्ट हो गया secondary oocyte first polar body में। अब क्योंकि बड़ा सा सेकंड पोलर सेकेंडरी oocyte बना है, तो इसका मतलब ये हुआ कि अच्छा खासा साइटोप्लाज्म प्राइमरी oocyte का सेकेंडरी oocyte के पास है। तो secondary oocyte retains bulk of the nutrient rich cytoplasm of the primary oocyte. तो ज़्यादातर प्राइमरी oocyte का साइटोप्लाज्म किसके पास है? सेकेंडरी oocyte के पास, क्योंकि फर्स्ट पोलर बॉडी छोटा सा बना। आगे ncert पूछती है can you think of any advantage for this. जाहिर सी बात है न्यूट्रिएंट रिच साइटोप्लाज्म है तो जो डेवलपिंग oocyte है उसका नरिशमेंट का बेहतरीन यहाँ पर इंतजाम ऊपर वाले ने किया है। Does the first polar body born out of first meiotic division divide further or degenerate? At present we are not very certain about this. हो सकता है ये स्टेटमेंट आपसे ncert की पूछ ले, अभी तक ये भी सवाल नहीं पूछा गया है। जैसे नॉर्मली होता है कि मियोसिस फर्स्ट के बाद एक से दो सेल बने, फिर मियोसिस सेकंड के बाद दो से चार सेल बनते हैं, लेकिन यहाँ पर होता ही है कि जो एक से दो सेल बने, एक है सेकेंडरी oocyte और एक है फर्स्ट पोलर बॉडी। ncert कहना है ये सेकेंडरी फर्स्ट पोलर बॉडी आगे डिवाइड करेगी या नहीं करेगी, we are not very certain about this. Does the first polar body divide further, born out of the first meiotic division divide further or degenerate? At present we are not very certain about this. ठीक है, फिर आगे क्या लिखा है कि the tertiary follicle further changes into a mature follicle और ग्राफियन फॉलिकल। टर्शियरी फॉलिकल फिर आगे एक मैच्योर फॉलिकल या ग्राफियन फॉलिकल में कन्वर्ट हो जाता है। उसके बाद ncert में लिखा हुआ है the secondary oocyte forms a new membrane called zona pellucida surrounding it. तो जब ग्राफियन फॉलिकल बन जाता है उसके बाद उसके अंदर जो सेकेंडरी oocyte था वो अपने चारों तरफ एक मोटी सी लेयर बना देता है, जोना पेलुसिडा। दूसरी किताबों में मॉड्यूल्स में यहाँ पर आपको थोड़ी कंट्रोवर्सी मिल सकती है, लेकिन क्योंकि पेपर बिल्कुल ncert बेस्ड है आपको यही आंसर लगाना है। Zona pellucida is formed by secondary oocyte. क्या आंसर लगाना है? Zona pellucida is formed by secondary oocyte. The secondary oocyte forms a new membrane called the zona pellucida surrounding it. The Graafian follicle now ruptures to release the secondary oocyte. फिर ग्राफियन फॉलिकल फूट जाता है, एलएच हार्मोन की वजह से सेकेंडरी oocyte बाहर निकलता है। इसी सेकेंडरी oocyte को आम बातचीत में ओवम बोल देते हैं।
from the ovary by the process called ovulation. और जब सेकेंडरी oocyte रिलीज होता है ओवरी से, इस प्रोसेस को बोला जाता है ओवुलेशन। आगे पूछा गया है can you identify major differences between spermatogenesis oogenesis. Diagram से हम समझ लेंगे इस बात को, या थोड़ा सा जो ओवरी का डायग्राम ncert में दिखाया गया उसके बारे में बात कर लेते हैं। इन्होंने ये दिखाया यहाँ पर, ये ओवरी का कट सेक्शन है, इसके अंदर ब्लड वेसल्स दिखाई हैं, आर्टरीज, वेन्स, जिससे कि ब्लड आता होगा, डीऑक्सीजन ब्लड जाता होगा। जर्मिनल एपिथेलियम में कुछ सेल्स टूट के अलग हो जाते हैं, थोड़ा साइज में बड़े हो जाते हैं, वो कहलाते हैं ऊगोनिया या एग मदर सेल। फिर क्या होता है, उन ऊगोनिया या एग मदर सेल के चारों तरफ एक सिंगल लेयर आ जाती है ग्रैनुलोसा सेल्स की, और इसे बोला जाता है प्राइमरी फॉलिकल। फिर बाद में ये ग्रैनुलोसा सेल्स की लेयर और बढ़ती हैं और फिर ये कन्वर्ट हो जाता है सेकेंडरी फॉलिकल में। ncert में ये बात भी बताई गई है कि सेकेंडरी फॉलिकल में और प्राइमरी फॉलिकल में ये फ़र्क है कि सेकेंडरी फॉलिकल के चारों तरफ ग्रैनुलोसा सेल्स की कई सारी लेयर होती है और इसके अलावा इसके चारों तरफ एक लेयर थीका भी नज़र आएगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि theca is found for the first time around secondary follicle. और फिर क्या होता है कि यहाँ पर ये जो ग्रैनुलोसा सेल्स अपने अंदर से फ्लूइड निकाल लें, उसकी वजह से कैविटी बन जाती है, उसे बोला जाता है फॉलिकुलर एंट्रम या शॉर्ट में एंट्रम बोला जाता है। इसके अंदर जो फ्लूइड भरा हुआ लिकर फॉलिकुलाई कहलाता है। ncert के हिसाब से फॉलिकुलर एंट्रम पहली बार टर्शरी फॉलिकल में देखा जाता है। तो एंट्रम या कैविटी किसमें नजर आती है? टर्शरी फॉलिकल में। एक और बात यहाँ पर उन्होंने बताई है कि टर्शरी फॉलिकल सेकेंडरी फॉलिकल फर्क ये है कि टर्शरी फॉलिकल के चारों तरफ ये जो थीका है ये दो लेयर में नजर आती है। आउटर कहलाती है थीका एक्सटर्ना, थीका एक्सटर्ना, और अंदर वाली कहलाती है थीका इंटरना। इसी तरीके से आप इन चीज़ों को याद कर लेंगे जिससे क्वेश्चन गलत होने के चांसेस कम हो जाए। तो थीका इंटरना थीका एक्सटर्ना नजर आएगी पहली बार टर्शरी फॉलिकल के अंदर, सिर्फ थीका नजर आएगी सेकेंडरी फॉलिकल के अंदर, और एंट्रम भी पहली बार टर्शरी फॉलिकल में नजर आता है। इधर एक बात ये बताई गई थी ncert, जब नया नया टर्शरी फॉलिकल बनता है तो उसमें प्राइमरी oocyte ही होता है, और इधर primary oocyte meiosis first complete कर लेता है, बन जाता है सेकेंडरी oocyte और फर्स्ट पोलर बॉडी। तो जब टर्शरी फॉलिकल के अंदर शुरुआत में प्राइमरी oocyte है, बाद में इसी में सेकेंडरी oocyte, सेकेंडरी oocyte का साइज बड़ा है, यानी अनइक्वल मियोटिक डिवीजन यहाँ देखा जाता है। फिर टर्शरी फॉलिकल कन्वर्ट हो जाता है मैच्योर फॉलिकल में या फिर ग्राफियन फॉलिकल के अंदर, मैच्योर फॉलिकल के अंदर या फिर ग्राफियन फॉलिकल के अंदर। कंपटीशन में सवाल ये भी पूछा जाता है कि ये जो फॉलिकल्स का डेवलपमेंट हो रहा है कौन से हार्मोन की वजह से हो रहा है। ncert के हिसाब से हम आंसर लगाएंगे तो आंसर हो जाएगा F S H and L H. Single answer अगर आपको लगाना हो तो आप यहाँ पर आंसर लगाएंगे एफ एस एच। फिर क्या होता है कि ग्राफियन फॉलिकल फूट जाता है। ग्राफियन फॉलिकल फूटने की वजह यह है कि इस बीच फीमेल की बॉडी में एल एच हार्मोन का लेवल बढ़ जाता है, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, ग्राफियन फॉलिकल फूट जाता है और सेकेंडरी oocyte ओवरी से बाहर निकल आता है। इस सेकेंडरी oocyte को नॉर्मल बातचीत में अक्सर ओवम लिख दिया जाता है, जबकि बेहतर है कि आप बोलें सेकेंडरी oocyte.
ओवरी से सेकेंडरी oocyte का बाहर निकलना कहलाता है ओवुलेशन। क्या कहलाता है? ओवुलेशन। सवाल ये पूछा जाता है कि ओवुलेशन के दौरान ओवरी से क्या रिलीज होता है, बेहतर है कि आप आंसर बताएं सेकेंडरी oocyte। फिर जो रप्चर्ड ग्राफियन फॉलिकल ये कन्वर्ट हो जाता है कॉर्पस ल्यूटियम में। कॉर्पस ल्यूटियम में कॉर्पस ल्यूटियम रिलीज करता है large amount of progesterone. Corpus luteum से ये सवाल पूछा जाता है, corpus luteum secrete large amount of progesterone and small amount of estrogen. Large amount of progesterone इसलिए क्योंकि सेकेंडरी oocyte रिलीज हुआ है। अगर इसी बीच फर्टिलाइजेशन हो गया और प्रेगनेंसी का सीन बना तो प्रोजेस्ट्रॉन की जरूरत पड़ेगी, इसलिए अल्लाह ताला पहले से इंतजाम करके रखते हैं कॉर्पस ल्यूटियम बन जाता है रप्चर्ड ग्राफियन फॉलिकल से और वो large amount of progesterone release करने लगता है। इससे फ़ायदा ये होगा कि जो एंडोमेट्रियम है वो पहले से और ज़्यादा मोटी हो जाएगी। इसलिए एक सवाल ये भी बहुत पूछा जाता है कि प्रोजेस्ट्रॉन का मेन काम ये है कि it maintains the endometrium for implantation. और अगर इम्प्लांटेशन नहीं हुआ, फर्टिलाइजेशन के बाद तकरीबन सात से नौ दिन पर इम्प्लांटेशन हो जाता है। तो नॉर्मली फोर्टीन डेज पर ओवुलेशन हुआ, मान लीजिए फिफ्टीन डे पर फर्टिलाइजेशन भी हो गया, सात से नौ दिन अगर आप जोड़ते हैं, नौ मान लेते हैं, तो फिफ्टीन में नाइन जोड़ेंगे ट्वेंटी फोर डेज, अट्ठाईस दिन की मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है, तो मैक्सिमम ट्वेंटी फोर डेज तक इम्प्लांटेशन हो जाना चाहिए। अगर ट्वेंटी फोर डेज तक इम्प्लांटेशन नहीं होता है तो फिर ये कॉर्पस ल्यूटियम खत्म होने लगता है, डीजनरेट करने लगता है और ये कन्वर्ट हो जाता है कॉर्पस एल्बाइकन में। कॉम्पिटिशन में ये सवाल भी पूछा जा चुका है कि डीजनरेटेड कॉर्पस ल्यूटियम फॉर्म्स, आपको आंसर लगाना होगा कॉर्पस एल्बाइकन्स। याद रहेगी बात, ठीक है। आगे ncert में स्पर्मेटोजेनेसिस Oogenesis को कंपेयर किया है, डायग्राम में देख लेते हैं क्या फर्क है। इन्होंने दिखाया कि देखिए स्पर्मेटोगोनिया है ये प्यूबर्टी में, माइटोसिस के बाद वो कन्वर्ट हो गया प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स में। प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट में हुई मियोसिस फर्स्ट, ये इसको बात कर रहे हैं, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स में मियोसिस फर्स्ट और बन गए दो secondary spermatocyte. Meiosis secondary spermatocyte बने मियोसिस फर्स्ट से, इसका मतलब ये होते होंगे हैप्लॉइड, ये बात आपको याद रखनी। अब ये इसमें हुआ मियोसिस सेकंड और दो से बन गए चार स्पर्मेटिड्स, और स्पर्मेटिड से फिर बने ये स्पर्म, स्पर्मेटिड से स्पर्म बनना कहलाता है स्पर्मियोजेनेसिस। तो स्पर्मेटोजेनेसिस के रिजल्ट में बनते हैं चार स्पर्म, स्पर्मियोजेनेसिस प्रोसेस कहलाता है, है ना। मियोसिस में उन्होंने दिखाया है कि जब बच्ची यूट्रस में थी, फीटल लाइफ में ही क्या हुआ है कि उसकी ओवरी के अंदर उगोनिया थे और वो माइटोसिस कन्वर्ट हो गए प्राइमरी oocyte में, और बच्ची दुनिया में आ गई, उसकी ओवरी में प्राइमरी oocyte ही है। इस बीच प्राइमरी oocyte बनते ही वो फर्स्ट मियोसिस में एंटर कर जाते हैं मियोसिस फर्स्ट में, लेकिन मियोसिस फर्स्ट कंप्लीट नहीं होती, वो अरेस्ट हो जाती है प्रोफेज फर्स्ट के अंदर। मियोसिस फर्स्ट कब कंप्लीट होगी? जब कंप्लीट होगी तो सेकंड oocyte निकलेगा, यानी कि ओवुलेशन से पहले। तो completed prior to ovulation, meiosis first complete होगा prior to ovulation, ovulation just पहले, और रिलीज हो जाएगा सेकेंडरी oocyte और साथ में first polar body. First polar body आगे डिवाइड करेगा या नहीं करेगा, ncert लिखती है we are not very certain about this. हालांकि जब ये सेकेंडरी oocyte रिलीज हुआ और अगर इसमें स्पर्म की एंट्री हो जाएगी तो फिर ये कन्वर्ट हो जाएगा ओवम में।
ओवम को स्पर्म की एंट्री के बाद बनता है, इसको ऊटिड भी बोला जाता है और इसको भी आप हैप्लॉइड ही बोलेंगे क्योंकि डिप्लॉइड जाइगोट होता है। जब तक दोनों के न्यूक्लियस का क्रोमोसोम का इंटरेक्शन नहीं होगा तब तक इसे डिप्लॉइड नहीं बोला जाएगा। एक से फिर दो सेल बने, बड़ा सा बना ओवम, छोटी सी सेकंड पोलर बॉडी। तो अगर इसी ही फाइनल डायग्राम मान लिया जाए तो आप ये बोलेंगे Oogenesis के रिजल्ट में बनता है one haploid ovum and two polar bodies. लेकिन ncert ने कहा डिवाइड होता है नहीं होता, we are not very certain about this. तो अगर हम ये मान लें कि ये भी डिवाइड होता है तो सेकंड पोलर बॉडीज हो गए, फिर ये तीन, तो फिर ये बोला जाएगा कि Oogenesis रिजल्ट में बनता है एक ओवम और तीन पोलर बॉडीज। तो फाइनल आंसर ये होगा कि Oogenesis रिजल्ट में बनता है one haploid ovum and two और थ्री पोलर बॉडीज। I hope कि आपको ncert line by line की सीरीज समझ में आई होगी। अगली क्लास के अंदर हम पढ़ेंगे मेंस्ट्रुअल साइकिल। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।